चाहे मजनू है, मिर्जा है या कोई रांझा है, चाहे मैं हूँ या तुम हो, दर्द ये तो साझा है। इश्क दिलदार में, इश्क दिलदार में, इश्क दिलदार में दिल ख्वार ही होता है।
तेरी छाँव में तीस मई से जुमेरात शब आठ बजे।
वो अरूज फतेह की दास्तां, वो जो ज़ालिमों का ज़वाल हो। या रब्बी, या रब्बी, या रब्बी, या रब्बी।
जल्द ही मैं गैब्रियल पर गालिब आ जाऊंगा और अस्कलान ले लूंगा।
तुरान शाह को लेने आया हूं मैं।
तुरान शाह एक गद्दार है, ये मेरा दिल नहीं मानता।
सलाहुद्दीन मेरे जाल में फंसकर मारा जाएगा।
उसने कोई ना कोई मंसूबा जरूर बनाया होगा।
गैब्रियल खैमा बस्तियों पर हमला करने वाला है। सिर्फ तुम्हारी मदद पर भरोसा है हमें।
सुरैया ने अपने भाई के बदले मेरे हवाले कर दिया तुमको, और तुम्हारी मौत मेरी मोहब्बत को यरगमाल बनाने की कीमत होगी।
तुम अपने नकाब के पीछे अपनी गद्दारी को नहीं छुपा सकते। तेरी गद्दारी आशिकार हो जाएगी।
विक्टोरिया और बादशाह उस्ताद कहाँ हैं?
फरार हो गए।
क्या मतलब फरार हो गए? तुमको उन्हें साथ लाना था।
ऐन वक्त पर सुल्तान नूरुद्दीन वहां पहुंच गया। उसने मुझे पकड़ लिया था।
अच्छा, तो तुम फरार कैसे हुए फिर?
मुझे उसे खंजर घोंपना पड़ा।
वहां से सलाहुद्दीन को निकाल दिया था ताकि तुम कैदी निकाल सको। अगर सलीबी सरदार न पहुंचते वहां तो भाई का छुरा घोंपना भी न तुम्हें बचा था। अपना वादा कैसे तोड़ दिया तुमने नसरुद्दीन?
मैंने सुल्तान नूरुद्दीन को तुम्हारी वजह से खंजर घोंपा है। हो सकता है मेरा भाई मर जाए।
हाँ, तो वही किया तुमने जो करना था। तुम्हें क्या शुक्रिया नहीं अदा करना चाहिए मेरा कि तख्त के वारिस हो गए? लेकिन याद रहे, अगर सलाहुद्दीन के हाथ लग गए बादशाह उस्ताद और विक्टोरिया, वो हाल होगा तुम्हारा कि याद रखोगे। मैं सबको बता दूंगा कि तुम और तुम्हारा बेटा दोनों गद्दार हैं। और अब मुझे विक्टोरिया और बादशाह उस्ताद को ढूंढना है, और तुम्हें यह ध्यान रखना है हाथ ना आए वो दोनों सलाहुद्दीन के।
अब तू हाथ आया है गद्दार।
तुरान शाह, अपने आप को हमारे हवाले कर दो।
देखो वो गद्दार उस तरफ गया है,
हमें बहकाने की कोशिश ना करो तुरान शाह, तुम ही गद्दार हो। तुम्हें अपने किए की सजा मिलेगी। हरकत मत करना।
लेकिन गद्दार नहीं हूं मैं। गद्दार उस तरफ गया है। याद रखो तुम लोग गलत आदमी के पीछे हो।
तुम भागने में कामयाब नहीं होगे तुरान शाह, पीछा करो।
अमीर शिरकू,
ब्लैकफोर्ड और विक्टोरिया गद्दार उन्हें छुड़ा कर ले गया।
गद्दार पकड़ा क्यों नहीं गया?
उसे पकड़ने ही वाले थे कि उसने सुल्तान नूरुद्दीन के खंजर खोप दिया। वो शदीद जख्मी हैं, उन्हें महल ले जाया जा चुका है। या अमीर, आप वली अहद हैं, इस वक्त जरूरत है हमें आपकी। बहादुरी दिखाएं।
बाबा,
परेशान मत हो, सुल्तान को हमारे माहिर तबीब देख रहे हैं। मलिक सलाउद्दीन, होश कीजिए, इस रियासत को आपकी जरूरत है।
सुल्तान की यह हालत निज़ाम धर्म भरम कर देगी। हमें फौरन दमिश्क के लिए निकलना है।
तुरान शाह फरार हो चुका है, उसी को मरूद इल्जाम ठहराया जाएगा, इसलिए मुझे ढूंढना है उसे पहले।
नहीं, इसका वक्त नहीं है, पहले कैदियों को ढूंढना है। जब कैदी पकड़ लेंगे तो गैब्रियल से उस गद्दार के नाम का सौदा करूंगा।
कुछ सिपाही ले चलते हैं।
सरहद गाजी का दस्ता साथ जाएगा, वक्त नहीं है।
Yeah! Yeah!
तुमने देखा तुम्हारी नादानी ने क्या गुल खिलाया? अगर वो जख्म मेरे सीने पर आता परवाह ना करता मैं। तुम्हारे धोखे ने तो मेरे बाबा की जान खतरे में डाल दी है।
जिस तरह अपने बाबा का दुख है तुम्हें, मुझे अपने भाई का दुख है। भाई की जिंदगी के हाथों मजबूर थी।
मैंने तुम्हारे भाई और अस्कलान के लिए जिंदगी तक दांव पर लगा दी अपनी, लेकिन तुम मेरे कलेजे पर वार किया है तुमने तो। बाबा को जख्मी करने वाला वो गद्दार और तुम दोनों एक ही जैसे हो।
बाबा।
सुल्तान नूरुद्दीन आ गए?
नहीं, लेकिन आप परेशान क्यों हैं? आपने कहा था गैब्रियल का मामला सुलझा लेंगे, तो क्या इस वक्त वहीं से आ रहे हैं आप? क्या इसीलिए पूछ रहे थे कि चचा आए या नहीं?
यहां मुंह खोलने से पहले सोचते हैं। दीवारों के भी कान हैं, सुनने, बोलने और देखने की बिल्कुल इजाजत नहीं है।
Aşkınla yak kül et beni, Aşkınla yak kül et beni, tek bulayım Mevlam seni, tek bulayım Mevlam seni. Yer et yüzüm çiğnet beni, yer et yüzüm çiğnet beni, tek bulayım Mevlam seni, tek bulayım Allah seni. İbrahim'em naret yerim, İbrahim'em naret yerim, Musa gibi Turet yerim, Musa gibi Turet yerim, tek bulayım Mevlam seni, tek bulayım Allah seni.
हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तरह हमारा ये पाक गीत और इसकी ये पाक धुन उर्फा से ताल्लुक़ रखती है, जो इन पाक नबियों की सरज़मीन है। अगर हमने आपकी बेचैन रूहों को कुछ सुकून पहुंचाया तो ये हमारे लिए एक सादत है। बहुत शुक्रिया।
जज़ाकल्लाह।
हम बैतुल्लाह के हज के लिए कब से मुंतज़िर थे। हमारे अहलो अयाल सराय में मुकीम हैं। क्या आपको कोई खबर है कि सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी इस वक्त कहाँ हैं?
उनसे मुलाकात कैसे हो?
सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी राह हज की हिफाजत में मशगूल हैं। इत्मीनान रखें, वो जल्द ही लौट आएंगे।
आपका ताल्लुक हमारे ही इलाके से मालूम होता है।
हम तो हर जगह के हैं इदरीस भाई। अल्लाह ताला ने खिदमत इस्लाम के बहाने अपनी दुनिया घूमने का खूब मौका दिया है और इस सफर में कभी अपने अरबी भाइयों से मिलने का एजाज मिला तो कभी यमनियों से।
और साथ ही अपने कुर्द भाइयों से मुलाकात की। और एक दिन हमारी तुर्कों से मुलाकात हो गई, जो आज के सैफुल्लाह है। सो हम उनके साथी बन गए। हमने न सिर्फ उनकी ज़बान सीखी बल्कि उनकी तहजीब भी अपना ली। कुफर के खिलाफ जिहाद करते हुए सब एक ही अल्लाह की इबादत करते हैं, तो चाहे कोई कुर्द हो, तुर्क हो या अरब हो, इससे क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि सारे एक ही नबी के उम्मती हैं।
अमीर अजी वकार, सुल्तान नूरुद्दीन।
जल्दी कह डाल।
वो जख्मी हो गए।
तू अपने नकाब के पीछे अपनी गद्दारी को नहीं छुपा सकता। तेरी गद्दारी आशिकार हो जाएगी।
अगर सलाहुद्दीन के हाथ लग गए बादशाह उस्ताद और विक्टोरिया, मैं सबको बता दूंगा कि तुम और तुम्हारा बेटा दोनों गद्दार हैं।
सुल्तान के खंजर घोंप दिया गया।
जल्दी करो, जल्दी! तबीबों से कहो कि तैयार रहें, जल्दी करो।
क्या हो गया हमारे सुल्तान को इमाद? कौन था वो?
उसने अपने चेहरे पर नकाब लगाई हुई थी, हम देख नहीं सके। हमारे सुल्तान बुरी तरह जख्मी हैं, तबीबों को तैयार करो।
क्या मौत हो गई?
कह नहीं सकता।
ऐसा लगता है बचेंगे नहीं वो। अपने आप को मनवाने का यही वक्त है।
जल्दी करें, जल्दी, तबीबों को बुलाओ, जल्दी से,
जल्दी करो,
जल्दी करो।
नूरुद्दीन, क्या हुआ इन्हें? किसने की है ये जुर्रत?
इन्हें फौरन तबीबों की जरूरत है, ये बहुत जख्मी है। चलो जल्दी करो, जल्दी जल्दी।
हकीम बुलाया जाए। इस शहर का हर एक अच्छा हकीम इसी वक्त यहां लाया जाए। जल्दी करो फौरन।
जख्म इनके पेट पर है, खंजर जिगर के नीचे तक गया है और कई रगें कट गई। खून जिगर से होकर गुजरता है, इसलिए हम खून का बहाव नहीं रोक सकते। इस जगह टांके लगाना बहुत मुश्किल है। हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं।
फौत तो न हो जाएंगे।
हमें किसी भी नतीजे के लिए तैयार रहना चाहिए।
हकीम का कहना है कि हमें हर सूरत हाल के लिए तैयार रहना चाहिए।
अगर सुल्तान की वफात हो गई तो क्या होगा?
उस सूरत में हमारी जिम्मेदारी होगी कि सल्तनत का निज़ाम चलता रहे। हमारी दुआ है कि ऐसा ना हो, लेकिन फिर भी तैयारियां शुरू कर देनी चाहिए।
सुल्तान पर हमले के वक्त सलाहुद्दीन कहाँ था?
वो वहां नहीं थे जब हम पहुंचे।
एक तो वो वहां नहीं था जहां उसे होना चाहिए था, दूसरे उसके ना होने के सबब सुल्तान पर हमला हुआ, यानी गफलत पर गफलत। वो अपने किए की सजा भुगतेगा।
उस गद्दार को मलिक सलाहुद्दीन ने भेजा था सुल्तान को जख्मी करने के लिए।
गद्दार?
जब हम तुरान शाह को लेने सरहद गाजी के मरकज पहुंचे, अचानक एक निकाब पोश से सुल्तान का सामना हो गया। वो कैदी लेकर भाग रहा था। सुल्तान ने कहा, तेरी गद्दारी आश्कार हो जाएगी, और वो सब हो गया।
तुरान शाह वो गद्दार है जिसने हमला किया।
मेरा बेटा वो हाथ नहीं काट सकता जो उसका सहारा है।
अगर वो गद्दार नहीं है तो कहां गायब है?
वो भी फरार हो गया।
तुरान शाह फरार हो गया।
साफ जाहिर है कि गद्दार वही है। उसने यरगमाली छुड़ाया और सुल्तान को जख्मी किया, इसलिए तुरान शाह को ढूंढना बहुत जरूरी है।
नतीजा निकालने में जल्दी ना कीजिए। अपने बेटे को किसी बोहतान पर कुर्बान नहीं होने दूंगा मैं।
बोहतान नहीं, हकीकत है अयूब। मेरे भाई पर हमला हुआ, जंगी खून बहा। हर एक ये जान ले, कोई बदनज़मी बर्दाश्त न की जाएगी कि मेरा हुक्म है। हिसाब लिया जाएगा उनसे जिन्होंने कमजोरी दिखाई और गद्दारी के मुर्तकिब हुए।
विक्टोरिया और बादशाह उस्ताद अस्कलान की तरफ गए हैं। एक एक कोना छान मारो।
फैल जाओ, चलो जल्दी जल्दी।
आज तू मुझसे नहीं बचेगा गैब्रियल।
लानत है तुम पे तुरान शाह।
गद्दार तू है, लेकिन मुझे समझा जा रहा है। तू मुझे उस गद्दार का नाम बता जिसके साथ तू साजिश कर रहा है, वरना मैं तुम सबको एक एक करके मार डालूंगा।
मुझे इजाजत है कि मैं इसका सर काट के आपके पास ले आऊं।
अगर मेरे पास वक्त होता तो तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देता, लेकिन बहुत जल्दी में हूं। उड़ा दो उसको,
याद रख, मैं तेरी मौत हूं गैब्रियल।
मार डालो सबको। ठीक है, बस ठीक है, हम निकल रहे हैं।
जल्दी चलो।
सुल्तान नूरुद्दीन की मौत किसी वक्त भी हो सकती है, इसीलिए तैयारी शुरू की जाए। अब जाओ,
तुम कौन होती हो मौत और जिंदगी का फैसला करने वाली नाहंजार?
ये तबीबों से पूछें। सुल्तान शदीद जख्मी हुए हैं, कभी इम्कान है कि वो जिंदा ना बच पाएंगे।
मैं तेरी ये गंदी जबान खींच लूंगी।
मलिका खातून,
तुम्हें ताजो तख्त मिल जाएगा तभी उन पर मंडला रहे हो गिद्धों की तरह। याद रखो, उन्हें कुछ नहीं होगा और तेरे सारे सपने टूट जाएंगे एक एक करके।
मैं सपने वपने नहीं देखती मलिका खातून, हकीकत पसंद इंसान हूँ। सिर्फ आपको बता रही हूँ कि सुल्तान की हालत नाजुक है। अब जिंदगी का भरोसा भी तो नहीं कोई, कुछ भी हो सकता है, इसलिए तैयार रहें।
मलिक ज़ीवकार, वो सुल्तान नूरुद्दीन पर हमले की जिम्मेदारी आप पर डाल रहे हैं। मलिक नसरुद्दीन ने निजाम संभाल लिया है, उनको आप पर बहुत गुस्सा है। वो बड़ी शद्दोमद से तुरान शाह को तलाश करवा रहे हैं। वो कहते हैं सुल्तान के खंजर उसी ने मारा था।
देख लूंगा मैं। हाँ ठीक है, देख लूंगा मैं। बाबा कैसे हैं?
आपने कहा था आप गैब्रियल को संभाल लेंगे, फिर आपने कैदियों को निकाला और सुल्तान को खंजर मार दिया, और उसके बाद ही तो आप घबराए हुए वापस आए थे महल में। आपने बहुत अच्छा किया। चचा की मौत के बाद तख्त आपका हो जाएगा।
सुन बेवकूफ, मैंने कुछ नहीं किया, तू ये अच्छी तरह जहन नशीन कर ले। विक्टोरिया और ब्लैकफोर्ड हमसे पहले गैब्रियल को मिल जाने चाहिए, वरना वो हमारे बारे में सबको बता देगा, हम बर्बाद हो जाएंगे। दूसरी तरफ वो गद्दार का मसला अलग उलझा है, इसलिए तुम्हें फौरन तुरान शाह को ढूंढना है। हमने गद्दारी के इल्जाम में उसी को फंसाना है और फिर उससे जान छुड़ा लेंगे, और उसके बाद हम सल्तनत का पूरा निजाम संभाल लेंगे।
और सलाहुद्दीन, वो भी तो कैदियों का पीछा करेगा। अगर कैदी उसके हाथ आ गए तो हमारा राज खुल जाएगा। उसे कैसे रोकेंगे?
उसे मैं संभाल लूंगा।
देखा तुमने क्या कर दिया सलाहुद्दीन? लानत भेजती हूँ तुम्हारे अस्कलान पर और तुम्हारे कैदियों पर। तुम्हारी गलतियों ने हम सबको खतरे में डाल दिया है। अगर खुदा न खास्ता सुल्तान को कुछ हो गया तो हमारी ताक में बैठे हुए गिद्ध हमें जिंदा निकल जाएंगे और इस सब की जिम्मेदारी तुम पर होगी।
अगर सलाहुद्दीन हमें कुछ अरसे और रोके रखता तो वो सब कुछ हासिल कर लेता जो वो चाहता था। हमारी खुशकिस्मती है कि हम भाग निकले।
बादशाह उस्ताद,
यहां से फौरन निकल जाओ शहजादी।
हमने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है, अब तुम फरार नहीं हो सकते।
सलाहुद्दीन ये कोशिश करके देख चुका है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। बादशाह उस्ताद,
हो सकता है ये जख्म मेरी जान ले ले, मेरी फिक्र ना करें, आप यहां से फौरन निकल जाएं।
नहीं, मैं आपको यहां से लेकर जाऊंगी। पहले हमें इस जंगी अमलतारी से बाहर निकलना है। चलिए, हौसला करें उस्ताद।
वो मिले कि नहीं?
उनका निशान तक नहीं मिला अमीर।
उन्हें अस्कलान पहुंचने से पहले गिरफ्तार करना है। आंखें खोल कर देखो, उनका कोई निशान जरूर मिलेगा।
अमीर, ये मर गया।
इसका मतलब है गैब्रियल उन तक पहुंचने वाला है। आगे जल्दी चलो।
तबीब कहते हैं कि सुल्तान नूरुद्दीन की हालत अभी भी खतरे में है। मैं समझती हूँ किस्मत मेहरबान हो रही है आप पर। आप जंगी खानदान के बड़े बेटे हैं, इसीलिए यही तो है अपनी हिम्मत, ताकत और इरादे की पुख्तगी के मुजाहिरे का वक्त। अगर आपने इस वक्त बागडोर ना संभाली तो सलाहुद्दीन संभालेगा और फिर उसी डोर से आपकी गर्दन को नाप लेगा।
मैं उसके हाथ उसी डोर से तो बांधने वाला हूं, तुम फिक्र ना करो बिल्कुल। इजाजत है।
मलिक सलाहुद्दीन महल में है।
मेरे रहनुमा हैं आप, मेरे राजदार हैं। आप ही ने तो मुझे सर उठाकर जीना सिखाया है। एक जख्म नूरुद्दीन जंगी को नहीं हरा सकता। और फिर हमें ख्वाबों की ताबीर भी तो पानी है बाबा।
आप मस्जिद अक्सा में अपना मिंबर नस्ब करवाएंगे। फतेह का परचम लहराते अल-कुद्स में दाखिल हो गया हूं। मैं जानता हूं आपके साथ जो कुछ हुआ इसमें मेरा भी तो कसूर है, लेकिन मैं कसम खाता हूं कि आपसे किए हुए वादे पूरे करूंगा। मैं उस गद्दार को जरूर ढूंढूंगा बाबा।
मलिक सलाउद्दीन,
जनाब उमर मल्ला, तबीब कहते हैं ये खतरे में है,
अल्लाह वही तो कादिर है। हमें सिर्फ फर्ज पर ध्यान देना है अपने, और वो फर्ज ये है कि उस रास्ते पर चलें जो आपको सुल्तान ने सिखाया है।
लेकिन मेरा दिल और ज़हन काबू में नहीं।
अगर वो बोल सकते, यही कहते आपसे कि मकसद जो तकाजा कर रहा है तुम्हें वही करना है। बेटा होने के नाते ये आपका फर्ज अव्वलीन है कि हर वक्त मसरूफ रहें खिदमत में।
आह, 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 आह। शहज़ादी, आप मेरी फिक्र ना करें और निकल जाएं, इसलिए कि मैं अपना ख्याल रख सकता हूं अभी।
हरगिज़ नहीं, आपको यही मेरा इंतजार करना है, समझ गए ना? यहाँ ऐसी कोई बूटी जरूर होगी जो आपके जख्म पे रखने के काम आए।
आह, आह,
अब तुम यहां से कहीं नहीं भाग सकते।
क्या सूरत हाल है?
रियासत के हालात अब काबू में है, अब निस्बतन सुकून है अमीर।
अमीर शिरकू विक्टोरिया और ब्लैकफोर्ड के ताकुब में लगे हुए हैं, हम भी उनके पीछे जाएंगे। चलो।
मलिक नसरुद्दीन ने आपको याद किया है।
विक्टोरिया कहां गई?
वो यहाँ है।